तो आज Su's Food Corner पे छः बेहतरीन तरीके की लस्सी बनाएंगे। गर्मियों में लस्सी तो हर घर में बनता है, कुछ अलग हो तो मज़ा आ जाएगा। बहुत ही सिंपल घर में रहने वाले चीज़ों से बनाएंगे, तो ज़रूर देखिए ये वीडियो अंत तक। Su's Food Corner special lassi. नमस्कार, मैं हूं शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूं मेरा चैनल Su's Food Corner पे। उम्मीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मैं छः तरह का लस्सी बना रही हूँ, तो लगभग साढ़े सात सौ ग्राम मैं यहाँ पे दही ले ली हूँ। ये गाढ़ा वाला दही है। तो लस्सी बनाने का सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे ज़रूरी टिप यह है कि इसको ग्राइंडर में बिल्कुल ना चलाए, लस्सी नहीं रहेगा, शेक बन जाएगा। तो इस तरह से जो घोटने वाला आता है ना, दाल वगैरह उसमें घोटते हैं, वो तो मेरे पास नहीं था। जो विस्क है उसी को मैं यूज़ कर रही हूँ, इससे भी वही इफ़ेक्ट आता है। देखिए ये ना थोड़ा जैसे घोटना वाला दही रहता है ना, कुछ कुछ उस तरह का लगता है। इस तरह का ओरिजिनल लस्सी बनता है, चर्निंग जिसको बोलते हैं, ग्राइंडिंग नहीं। तो ये बहुत ज़रूरी है। एक बार ये ऐसा हो जाए, उसमें दो कप पूरा चिल्ड ठंडा पानी डालेंगे। दही जो लस्सी जो होता है ना, उसका जो दही होता है ज़्यादा पानी वाला नहीं बनता है। एक बार इस तरह से पानी जो पानी में डाली हूँ पूरा चिल्ड डाली हूँ, बर्फ़ में नहीं यूज़ कर रही हूँ आइस क्यूब्स, इसलिए पूरा चिल्ड पानी डाली हूँ। इसको मैं ऐसे बेस बना ली। अब हम फ्लेवर्स देंगे। तो पहले सीज़न में है तो आम मैं यूज़ कर रही हूँ आधा कप। देखिए पूरा पके हुए आम ली हूँ, उसको छील के छोटे छोटे पीसेस में काट ली हूँ। सारा मैं यहाँ पे डाल दूँगी ब्लेंडर में, थोड़ा सा बचा लूँगी। दो से तीन चम्मच पिसा हुआ चीनी और इलायची पाउडर डाली हूँ वन फोर्थ टी स्पून और पानी दो से तीन बड़े चम्मच डाल के इसको ना एक प्यूरी बना लूँगी। इलायची का और आम का जो कॉम्बिनेशन है ना, औसम आता है। और ये जो प्यूरी है ना, ये देखिए इस तरह से पूरा स्मूथ हो गया है। आधा आम से लगभग दो ग्लास लस्सी बन जाएगा। तो अभी मैं ग्लास ले ली हूँ। ग्लास में पहले हम दही डाल देंगे, जो हम दही घोले थे ना वो, और फिर उसमें आधा प्यूरी मैं इसमें डाल देती हूँ। डाल के एक बारी अच्छे से मिला दूंगी। छोटा वाला विस्कर में यूज़ की हूँ, आप चाहे तो स्पून भी यूज़ कर सकते हैं। एक बारी इस तरह से मिलाने के बाद इसमें हम टॉप अप करेंगे दही का। देखिए आम की वजह से कितना प्यारा कलर आ गया है। अब मैं दही डाल दूंगी, जितना बड़ा आपका ग्लास उस हिसाब से डाल दें। चिल्ड दही है, मैं आइस क्यूब नहीं डाली हूँ, मैं बार बार बोल रही हूँ, आप चाहें तो डाल सकते हैं। तो अब इस तरह से घोलने के बाद ऊपर ना कुछ आम के टुकड़े में डाल दी हूँ, एक ड्राई फ्रूट काजू डाल दी हूँ और थोड़ा सा कुछ सजाने के लिए ब्रॉन्स डाल दी हूँ। मज़ेदार आम लस्सी मिनटों में तैयार है। और अब बनाएंगे पान का लस्सी। इतना फ्रेश लगता है ना ये।
एक मीठा वाला पान ले ली हूँ, बस इसमें क्या है ना, जो अंदर का कत्था होता है मैं वो नहीं डलवाई थी, पेपरमेंट नहीं डलवाई हूँ, और अंदर का जो मसाला है वो भरपूर है, और जो सुपारी होता है ना वो निकलवा दी हूँ। मीठा पान ना मिले तो खाली पान का पत्ता भी आप बना सकते हैं, मुझे मिला था तो मैं ले ली। गुलकंद ले ली हूँ दो बड़े चम्मच, अगर पान में ही डलवा देंगे ज़्यादा तो भी चलेगा। दो से तीन बड़े चम्मच में पानी डाल दी। एक्स्ट्रा चीनी मैं इसमें नहीं डाली हूँ। इसको पीस लेंगे एक बार ही, देखिए अच्छे से ये मिक्सचर पिसा गया। इसका जो मसाला था ना, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। गुलकंद में मीठा होता है इसलिए मैं नहीं डाली, आप चाहें तो थोड़ा चीनी भी डाल सकते हैं। तो पहले ग्लास में दही डाल देंगे और फिर जो पान का प्यूरी था ना वो डाल देंगे। एक बारी मिला लेंगे अच्छे से, मिलाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद टॉप अप कर लेंगे चिल्ड दही से जो हम फेंटे थे। और जैसे मैंने बोला, चाहें तो थोड़ा सा चीनी का पाउडर उस पान वाले मिक्सचर में आप डाल सकते हैं टेस्ट के हिसाब से। तो दही जब डाल दें, मिला लेंगे एक बार अच्छे से। उसके बाद ना एक स्पेशल ट्विस्ट देंगे, दो तीन छींटा लगा डाल देंगे। वो जो पान का सिरप था, कुछ टूटी फ्रूटी और कुछ फ्लेवर्ड नट्स है, कुछ भी आप डाल सकते हैं अपने हिसाब से। बेसिकली जैसे मीठा पान के अंदर रहता है ना वो है। और बहुत ही ताज़ा ये रिफ्रेशिंग सा Paan Lassi हमारा तैयार है। फिर बनाएंगे किड्स का favourite chocolate lassi. Milk chocolate ले ली हूँ पचास ग्राम, नॉर्मल आप डेयरी मिल्क वगैरह ले सकते हैं जो आम घर में रहता है या फिर नॉर्मली लोकल में मिल जाता है, वो ले ली हूँ छोटा छोटा। उसमें फिर थोड़ा ज़्यादा फ्लेवर एनहांस के लिए एक छोटी चम्मच कोको पाउडर डाली हूँ, दो से तीन ग्लास के लिए एनफ होता है। तीन बड़े चम्मच दूध में दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी मिला के डाल दी हूँ, क्योंकि कोको पाउडर डाले हैं थोड़ा सा कड़वा रहेगा, चीनी डालना ज़रूरी है। ब्लेंड कर ले, एक प्यूरी बना ले और देखिए कितना स्मूथ बना है ये ना। अगर स्मूथ ना हो तो एक बारी और ग्राइंडर को चला लें, पर ये चॉकलेट का जो प्यूरी है वो पूरा इस तरह से चिकना या स्मूथ होना चाहिए, तभी आपकी लस्सी में मज़ा आएगा, क्योंकि हम इसको ब्लेंड नहीं करेंगे। और तो पहले ग्लास में चॉकलेट सिरप में लगा दी हूँ, देखिए एक बड़ा चम्मच के आसपास होगा। ऐसे ही रैंडमली चारों तरफ में स्प्रेड कर लूँगी, इससे ना बहुत अच्छा लुक आता है चॉकलेट लस्सी का। इस तरह से एक बार ही लगा लें और फिर नीचे सबसे हम डालेंगे पहले दही, जैसे हम नॉर्मल डालते हैं, एक बड़ा करछुल दही डाल के उसमें ना चॉकलेट का जो हम प्यूरी बनाए थे ना वो डाल देंगे आधा। दो ग्लास बड़े ग्लास बन जाएगी जितना मैं बताई हूँ। एक बार अच्छे से मिला लें, ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है लस्सी और चॉकलेट का। मिलाने के बाद फिर ऊपर से दही का टॉपअप कर लेंगे। आ, सब सब लस्सी में ना आप मिठास अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ऊपर चॉकलेट सिरप डाल के इसको हम चिल्ड सर्व करेंगे। औसम लगता है, किड्स हैं तो सबको ये बहुत अच्छा लगेगा। तो मीठी लस्सी तो बहुत हो गई, एक नमकीन लस्सी बनाते हैं।
आम का या कैरी फ्लेवर का। कच्चा आम तो मार्केट में मिल रहा है, आधा आम को मैं इसका छिलका उतार के उसको उबाल ली हूँ। तो ये मैं ले ली हूँ, लगभग आधा आम ले ली हूँ दो से तीन ग्लास के लिए। बड़ा ग्लास हो तो दो ग्लास, छोटा हो तो तीन ग्लास बन जाएगा। और इसमें ना आम वाला अदरक मैं डाली हूँ। ये ना आम का पेड़ के नीचे अदरक होता है, इसका जो फ्लेवर है ये कच्चे आम का होता है। तो इसको इस तरह से मैं लेके थोड़ा हाफ इंच के आसपास डालूंगी। ना मिले तो नॉर्मल अदरक का एकदम थोड़ा सा आप ले, मतलब वन फोर्थ इंच ले लें। तो एक ब्लेंडर में कैरी डाल के उसमें आम वाला अदरक, थोड़ा पुदीना पत्ता आठ से दस, हरा मिर्च आधा ली हूँ और इसमें गोल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच डाली हूँ, भुना हुआ जीरा आधी छोटी चम्मच डाली हूँ और पानी डाल दी हूँ दो से तीन बड़े चम्मच और नमक आधी छोटी चम्मच नॉर्मल रेगुलर वाला वाइट सॉल्ट और काला नमक आधी छोटी चम्मच। तो ये सब का जो कॉम्बिनेशन है ना बहुत अच्छा लगता है। एक बार इस तरह से इसको हम ब्लेंड कर देंगे और ये देखिए कैरी का एक बेस रेडी हो गया। इतना ज़बरदस्त चटकारा वाला ये बनता है ना, देखिए पूरा स्मूथ है। जैसे मैंने बोला बड़ा ग्लास हो तो दो ग्लास बनेगा, अगर मीडियम ग्लास हो तो तीन ग्लास बन जाएगा इससे। तो अब ना एक ग्लास में पहले दही डाल दूंगी। दही डालने के बाद जो प्यूरी बनाए थे ना हम कैरी वाला, वो थोड़ा सा डाल देंगे, मिला लेंगे। मैं बार बार इसलिए मिला रही हूँ ना क्योंकि हम ग्राइंडर यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो एक बार मिल जाएगा अच्छे से। फिर ऊपर से दही का टॉपअप कर लेंगे। देखिए चिल्ड दही, मैं बार बार बोल रही हूँ, ठंडा एकदम। और उसके बाद फिर से एक बार मिला लेंगे। जब मिल जाए तो सर्व करने से पहले इसके ऊपर थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा गोल मिर्च डाल दें और थोड़ा सा एक पुदीना पत्ता रख ले, इससे ना बहुत अच्छा लुक आता है। तो हमारा नमकीन वाला सॉल्टेड कैरी फ्लेवर का लस्सी रेडी है। और फिर बन रहा है वनीला बनाना लस्सी। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। एक बड़ा साइज़ का ना पका हुआ बनाना या केला ले ली हूँ, उसको चॉप कर ली हूँ, ब्लेंडर में डाल दी हूँ। काजू एक बड़ा चम्मच को नॉर्मल पानी में सोक कर ली थी पाँच छः मिनट के लिए, वो डाल दी। और इसमें ना फ्लेवर के लिए मैं वनीला एसेंस डाल ऐड करी हूँ। एक चौथाई छोटी चम्मच, दो से तीन ग्लास के लिए इनफ रहता है। दो से तीन चम्मच बड़े चम्मच पानी डाल के इसको अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी। इसका ना बहुत ज़बरदस्त सा प्यूरी टाइप का बनता है और जिनको बनाना पसंद है उनके लिए तो ये लस्सी बहुत फ्लेवरफुल रहता है। देखिए पूरा स्मूथ हो गया। जब एक बार स्मूथ हो जाए उसके बाद दो से तीन बड़े चम्मच हम चीनी डालेंगे। डिपेंड करता है आपके बनाना की मिठास पे। तो मिला लेंगे अच्छे से। अब ये जाएगा हमारा लस्सी के बेस में। तो मैं एक ग्लास ले ली हूँ लस्सी बनाने के लिए। पहले बेस में हम एक बड़ा स्पून भर के दही डाल देंगे। दही डालने के बाद जो प्यूरी बनाए थे ना हम बनाना वाला, वो डाल देंगे आधा। जैसे मैंने बोला दो ग्लास बन सकता है बड़ा ग्लास। एक बार ये अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। बनाना थोड़ा बड़ा हो तो ये मज़ेदार बनता है, या फिर छोटा हो तो दो डाल दें। एक बार मिलाने के बाद ऊपर से फिर हम दही डाल देंगे। चिल्ड होना चाहिए, मैं बार बार बोल रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए एक बार इस तरह से मिक्स कर लेंगे।
उसके बाद इसके ऊपर तो अब इसके ऊपर मैं कुछ मिक्स फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स है उसको चॉप कर ली हूँ, वो डाल दी हूँ। और कुछ प्यारा सा कलर लाने के लिए टूटी फ्रूटी भी डाल दी हूँ। अब सर्व की हूँ इसको, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और लास्ट को हम बना रहे हैं Shahi Rose Lassi. इसके लिए ना मैं ताज़े गुलाब के पंखुड़ियाँ ले ली हूँ, दो तीन बार पानी से अच्छे से धो लें। ऑर्गेनिक गुलाब हो तो ज़्यादा अच्छा है। तो ये ब्लेंडर में डाल दी। रूह अफ़ज़ा हो या फिर रोज़ सिरप हो, दोनों में से जो हो, तीन बड़े चम्मच वो डाल दें। दो या तीन बड़े चम्मच पीसी हुई चीनी अपने हिसाब से और दो से तीन चम्मच पानी डाल के इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। तो ताज़ा फ्रेश जो गुलाब की पंखुड़ियाँ में डाली थी ना, उस वो जब ब्लेंड हो जाएगा ना तो छोटे छोटे ऐसे पार्टिकल्स आएंगे। ये ना बहुत गज़ब का फ्लेवर देता है और लुक तो इतना अच्छा आता है। तो अब लस्सी बनाने के लिए एक ग्लास में पहले मैं दही ले ली हूँ, एक स्पून भर। उसमें जो हम बनाए थे ना, ब्लेंड किए थे, वो डाल देंगे, मिला लेंगे। और जैसे मैंने बोला, देखिए जो रोज़ पेटल्स है वो जब ब्लेंड हो गए हैं, बहुत अच्छे से छोटे छोटे फाइन पार्टिकल्स बन गए हैं। मिलाने के बाद ऊपर से दही टॉप अप कर लेंगे और फिर उसके ऊपर कुछ चीज़ का ज़रूरत नहीं है, ज़रा सा फिर मिक्स कर लें। और उसके बाद क्योंकि Shahi Rose Lassi है तो रोज़ तो बनता ही है, तो इस तरह से मैं डाल दी हूँ। मेरा इमेजिनेशन है, कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। और ये आपके सामने Shahi Rose Lassi तैयार है। तो देखा आपने कितना अच्छा और फ्लेवरफुल छः डिफरेंट तरीके के लस्सी हम घर में बना लिए। सारे इंग्रेडिएंट्स ऑलमोस्ट हर घर में अवेलेबल होते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी। आप एक बार ये बनाएंगे ना गर्मियों में तो मज़ा आ जाएगा। हर तरह का लस्सी का अपना फ्लेवर रहता है, तो ज़रूर ट्राई करके मुझे फीडबैक दीजिएगा। तो अब समय है कमेंट ऑफ द डे का। तो आज का जो कमेंट ऑफ द डे है वो है कुमार संजय बेहरा का। वो लिखते हैं, दी बहुत अच्छा होता है समर के लिए बेल शरबत, सो थैंक यू दी सजेशन देने के लिए, सो यमी शरबत। Thank you so much Kumar Sanjay कि आपको मेरा जो बेल का शरबत था उसका रेसिपी अच्छा लगा। आ, बेल सही में हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है और गर्मियों के लिए तो वरदान की तरह होता है। बहुत ही अच्छा उसके हेल्थ बेनिफिट्स रहते हैं। आपने इतना प्यारा कमेंट किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आज का जो रेसिपी है वो बहुत ख़ास है। लस्सी और समर दोनों साथ साथ चलते हैं और फ्लेवर्ड लस्सी हो तो क्या बात है। तो ट्राई करके मुझे फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.